आज देश में परियाटान और स्तिर्थ यात्रा को लेकर उत्सा बढ़ रहा है काशी कोरिडोर बनने के बार वहां रिकॉर्ड संख्या में स्रद्धालू पहुत रहे हैं बीते एक वर्ष में साड़े आठ करोर लोग काशी गए पांच करोर से अधिक लोगों ने उज्जेन में महा काल महा लोग के दर्शन किये 19 लाग से अधिक लोगों ने केदार धाम की यात्रा की है अयोध्या धाम में प्रान प्रतिष्टा को अभी कुछी दिन हुए है बारा दिन में ही अयोध्या में 24 लाग से जादा लोग दर्शन कर चुके हैं मा कामा क्या दिव्य लोग बनने के बाद यहां भी हम ऐसा ही द्रश्य देखने वाले हैं साथियों जब तीर से यात्री आते हैं स्रद्धालू आते हैं तब गरीब से गरीब भी कमाता है रिक्से वाले हो, टैक्सी वाले हो, होटेल वाले हो, रेडी पट्री वाले हो सभी की आमदनी बढ़ती है इसलिए इस वर्ष के बजेट में भी अपने परियतन पर बहुत बल दिया है केंद्र की भाजपा सरकार परियतन से जुड़े अईतिहासिक स्थानों के विकास के लिए नया अभियान शुरू करने जा रही है असम में नौर्टिश में तो इसके लिए भरपूर सम्भावना है इसलिए भाजपा सरकार नौर्टिश के विकास पर विशेश जोर दे रही है साथियों बीते दस वर्सों से नौर्टिश में रिकॉर्ड संख्या में तुरिस्ट आए है आखिर ऐसे कैसे हुआ परियटन के केंद्र नौर्थ इसके खुब्सुरत इलाके तो पहले भी यहां थे लेकिन तब इतने टुरिस्ट यहां नहीं आते थे हिंसा के बीच साधन संसाजरों के अबाव के बीच सुविधाओं की कमी के बीच आखिर कौन यहां आना पसंद करता आप भी जानते हैं कि दज साल पहले असम समेट पूरे नौर्थ इसके बें क्या स्थिती थी पूरे नौर्थ इसके रेल यात्रा और हवा यात्रा बहुत ही सिमित थी सडके संक्री भी थी और खराब भी थी एक राज्य से दूसरे राज्य में आना जाना तो छोड़िये एक जिले से दूसरे जिले में आने जाने में भी कई कई गंटे लग जाते थे इन सारी परिस्थित्यों को आज भाजपा की डबल इंजिन सरकार ने एंडिये सरकार ने बदला है साथियों पिछले दस वरसों में हमारी सरकार ने हाँ विकास पर होने वाले खर्च को चार गुना बढ़ाया है दो हजार चौदा के बाद रेलवेट ट्रेक की लंबाई उननी सो किलो मिटर से जादा बढ़ाई गई दो हजार चौदा से पहले की तुलना में रेल बजेर करीब करीब चार सो प्रतिशत बढ़ाया गया है और तब तो पुदान मंत्री आपके आस्वाम से चुचे जाते थे उससे ज़्यादा काम ये आपका साथी कर रहा है दो हजार चौदा तक यहाँ सिर्प दस हजार किलोमेटर नेशनल हाइवे हुआ करते थे पिछले दस वर्सों में हमने छे हजार किलोमेटर के नए नेशनल हाइवे बनाए है आज दो और नई सरक परियोजनाओं का उद्गाटन हुआ है इससे अब इचा नगर तक कनेक्टिविटी और बहतर होगी आप सभी लोगों की मुश्किले और कम होगी साथियों आज पूरा देश कह रहा है कि मोदी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की गारंटी मैंने गरीबों को महिलाओं को युवाओं और किसान को मुल्द सुविधा देने की गारंटी दी है आज इन में से अधित्तर गारंटी यान पूरी हो रही है हमने विश्षित भारत संकल भी आत्रा के दोरान भी देखा है जो भी सरकारी योजनाओं से बंचित थे उन तक पहुंचने के लिए मोदी की गारंटी वाली गारंटी पहुंची है पूरे देश में करीब-करीब बीस करोड लोग सीधे तोर पर बिश्षित भारत संकल भी आत्रा में शामिल हुए है बड़ी संख्या में असम के लोगों को भी इस यात्रा का लाब मिला है साथियों भाजपा की डबल इंजिन सरकार हर लाभारती तक पहुंचने के लिए प्रतिबद्ध है हमारा लक्ष हर नागरिक का जिवन आसान बनाने का है यही फोकस तीन दिन पहले जो बजेट आया है उसमें भी दिखता है बजेट में सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्टर पर ग्यारा लाग करोड रुपिये खर्च करने का संकल पलिया है यह कितनी बड़ी रासी है इसका अनुमान एक और आकड़े से लगाया जा सकता है 2014 से पहले के 10 वर्षों में यह आकड़ा याद रखना मेरे आसाम के भाई बेन 2014 के पहले 10 वर्षों में कुल 12 लाग करोड रुपिये इंफ्रास्ट्रक्टर का बजेट रहा है 10 साल में 12 लाग करोड यानि जितना पहले की केंदर सरकार ने अपने 10 साल में खर्च किया था करीब करीब उतनी राशी हमारी सरकार अगले एक साल में खर्च करने जा रही है आप कलपना कर सकते हैं कि देश में कितने बड़े पैमाने पर निर्मान कारिय होने जा रहा है और जब इतनी बड़ी राशी निर्मान कारियों में लगती है तो नए रोजगार बनते हैं उद्ध्योगों को नई गती मिलती है साथियों इस बजेट में एक और बहुत बड़ी योजना की गोशना हुई है बीते दस वर्सों में हमने हर गर तक बिजली पहुंचाने का बियान चलाया अब हम बिजली का बियल आसाम के भाईयों बेनों और देशवाजी भी मैं बहुत महत्पण काम आपके सामने रख रहा हूँ अब बिजली का बियल भी जीरों करने के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं बजेट में सरकार ने रूप टॉप सोलर की बहुत बड़ी योजना का एलान किया है इस योजना के तहट प्रारंब में एक करोर परिवारों को सोलर रूप टॉप लगाने के लिए सरकार मदद करेगी इससे उनका बिजली का बिल भी जीरों होगा और साथी सामान्य परिवार अपने घर पर बिजली पैदा करके बिजली बेच करके कमाई भी करेगा साथियों मैंने देश की दो करोड बहनों को लखपती बनाने की गारंटी दी थी बीते वर्षों में जब मैंने हिसाब किताब लगाना शुरू किया तो मुझे प्रात्विक जो जानकारी मिली है अब तक हम एक करोड बहने लगपती दीदी बन चुकी है हमारे देश में सेल्फ हेल्फ गुरूप में काम करने वाली एक करोड बहने जब लगपती दीदी बनती है ने तो नीचे धर्ती कितनी बदल जाती है दोस्तों अब इस बजेट में हमने लगपती दीदी बनाने के लक्ष को और बढ़ा दिया है अब दो करोड के बजाए तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाये जाएगा इसका लाप असम की मेरी हजारों लाखों बेहनों को भी जरूर होने वाला है यहां स्वयम सहायता समू से जुड़ी सभी बहनों के लिए अवसर ही अवसर आने वाले हैं और इतनी बड़ी माताए बेहने आई है जरूर समें भी मेरी लगपती दीदी आई ही होगी हमारी सरकार इस बजेट में आंगनवाडी और आशा बेहनों को भी अब आईश्वान योजना के दायरे में ले आई है इससे उन्हें भी अब पांच लाख उप्या तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिल गई है जब बेहनों बेटियों का जीवन आसान बनाने वाली सरकार हो संवेजन सिल्टा से काम होता है भाई और बेहनों मोदी जो गारंटि देता है ना उसे पूरा करने के लिए दिन राप एक करने का हौसला भी रखता है इसलिए आज नौर्थ इसको मोदी की गारंटी पर भरोसा है आज असन में देखिए सालों साल से जो इलाके शांत थे वहाँ अब स्थाई शांती स्थाफित हो रही है राज्यों के बीच सीमा विबाद हल हो रहे हैं बाजपात सरकार बंडे के बाद यहां दस से जादा बड़े शांती समझोते हुए है पिछले कुछ वर्षों में नॉर्थ इस्ट में हजारों युवाओं ने हिंसा का रास्ता छोड़कर विकास का रास्ता चुना है मैंने कई वर्षों तक आसाम में मेरी पार्टी के संगठन का काम किया है मैं यहां हर इलाके में घुमा हुआ इनसान और मुझे आद है उस सबय जाने आने में एक रुकावट ये होती थी कि रोड ब्लोक के कारकम, मंद के कारकम और गोहाटी तक के अंदर मम ब्लास की घटनाएं मैं अपने आखों से देखता था आज वो भुद्कार बनता चला गया है दोस्तों लोग शांती से जीद है असम के साथ हजार से जादा नौजवानों ने भी हतियार छोड़े है देश की विकास में कंदे से कंदा मिला का चलने का संकल पलिया है कई जिलों में आस्पा हटाया गया है जो खेत्र हिंसा प्रभावित रहे आज वो अपने आकांग छाओं के अनुसार अपना विकास कर रहे है और सरकार उनकी पूरी मदद कर रही है साथियों छोटे लक्ष रखकर कोई भी देश कोई राज्य तेज विकास नहीं कर सकता पहले की सरकारें ना बड़े लक्ष तै करती थी और ना ही अपने लक्षों को प्राप्त करने के लिए उतनी महनत करती थी हमने पहले की सरकारों की सोच को भी बदल दिया है मैं नौर्थिस्ट को उसी तरफ विक्सित होते देख रहा हूँ जैसा पुरिवी एशिया को दुनिया देखती है आज नौर्थिस्ट होते हुए दक्षीड एशिया और पुरिवी एशिया की कनेक्टिविटी का विस्तार हो रहा है आज यहाँ साउथ एशिया सब्रिजिनल एकोनामिक कॉर्परेशन उसके कॉर्परेशन के तहर भी अनेक सडकों को अप्ग्रेड करने का काम शुरू हुआ है आप कलपरा कीजिए जब कनेक्टिविटी के हैसे सभी प्रोजेक्ट पुरे होंगे तो हिस्सा व्यापार कारोबार का कित्रा बड़ा केंदर बनेगा मैं जानता हूँ कि असम के नौर्थ इश्क हर युवा का भी यही सपना है कि वो भी पुर्भी एश्या जैसा विकास यहाँ देखे मैं आसम के नौर्थ इसके हर युवा को बताना चाहता हूँ मेरे युवा साथियो आपका सपना आपका सपना मोदी का संकल्प है और आपके सपने पूरे हो इसके लिए मोदी अपनी तरफ से कोई कसर बाकी नहीं छोड़ेगा और ये मोदी की गारंटी है भाई और बहनों ये जो भी काम आज हो रहे है इनका एक ही लक्ष है लक्ष है भारत और भारतियों का सुखी और सम्रद जीवन लक्ष है भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक टाकत बनाने का लक्ष है ट्वेंटी फोटी सेवन तक भारत को विक्षिद रास्ट बनाने का इसमें असम की नौर्थिस की बहुत बड़ी भूमी का है एक बार फिर आप सभी को इन विकास परियोजना की बहुत बहुत बड़ाई और अब तो मा कामाख्या के आशिरवाद बहुत बढ़ने वाले है बहुत बढ़ने वाले है और इसलिए मैं भग्य दिव्य साम की तस्वीर साकार होती देख रहा हूं साथियों आपके सपने पूरे होंगे ये हम अपनी आखों से देखेंगे मैं आपको भी स्वाद डिलाता हूं पिर एक बार आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद दोड़ा हाथ उपर करके मेरे साथ बोलिए भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद महोदें आपके उत्साह वर्धक आशिरवचनों के लिए हम आपको कोटी कोटी प्रणाम करते हैं